Hello friends, welcome back. Thank you for giving me lots of support. आज अपन देखेंगे रिसर्च बेस्ड homemade moisturizer किस तरह से बनाया जाए, उसकी सामग्री क्या-क्या है, किस तरह से उसको इस्तेमाल करते हैं, किस तरह से बनाते हैं, ये सब देखेंगे। आज का कंटेंट अपन ने लिया है इंटरनेशनल ऑलिव काउंसिल से, National Library of Medicine, Indian Journal of Dermatology और अमेरिकन स्कूल ऑफ Dermatology. तो फर्स्ट कंटेंट जो है वो है Aloe vera. Aloe vera जो कि आप सबको मालूम है, Aloe vera में बहुत अच्छे गुण होते हैं। Aloe vera के अंदर 75 पोटेंशियल एक्टिव कंपाउंड्स होते हैं, vitamins होते हैं, minerals होते हैं, शुगर होते हैं, साथ ही साथ vitamin A, C, E ऐसे चीज़ें होती है जिससे आपकी skin स्मूथ होती है। psoriasis, डर्मेटोलॉजिकल कंडीशंस में भी Aloe vera का, बर्न के अंदर भी Aloe vera का अच्छा खासा इस्तेमाल होता है। सेकेंड कंपाउंड है glycerin. Glycerin और रोज़ वाटर आजकल काफ़ी ज़्यादा चलन में है कि विंटर सीजन में glycerin और रोज़ वाटर लगाया जाता है। According to American Academy of Dermatology, glycerin के अंदर हाइड्रेटिंग पावर होता है, skin के बैरियर को क्रॉस करता है, पोटेंशियली उसके अंदर skin इरिटेशन करने वाले कंपाउंड्स को कम करता है, skin का ड्राइनेस कम करता है और psoriasis में भी मदद करता है। थर्ड कंपाउंड है Olive oil यानी जैतून का तेल। जैतून के तेल के ऊपर एक स्पेशल काउंसिल है जिसने रिसर्च, काफ़ी ज़्यादा रिसर्च किए हैं। मल्टीपल डिसऑर्डर्स में, मल्टीपल कंडीशंस में Olive oil का यूज़ का, अ, रिसर्च उन्होंने किए हैं। मगर स्पेसिफिकली आज के टॉपिक के बारे में बात किया जाए तो Olive oil जो है antioxidant से भरपूर होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है, सूजन कम करता है, तुम्हारे रिंकल्स कम करता है, तुम्हारी एजिंग इफेक्ट कम करता है और जैसा जैसा बुढ़ापे में चमड़ी जैसा नरम होने लगती है तो उसमें भी Olive oil जो है वो काफ़ी ज़्यादा काम करता है। साथों साथ अगर हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है, ऐसे पेज, ऐसे पेशेंट के अंदर जो पफीनेस ऑफ skin आ जाता है यानी चेहरे पे सूजन जो आ जाती है, वो सूजन भी कम करने का काम Olive oil करता है। नेक्स्ट है vitamin E. Vitamin E जो है ये सबकी, सभी को मालूम है, फैट सॉल्युबल विटामिन है, antioxidant से भरपूर है और एंटी कैंसरस में भी इसे यूज़ किया जाता है। तो अब ये चार कंटेंट सबसे इंपॉर्टेंट है अपने लिए। ये कंटेंट को अब बनाया कैसा जाए, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने लेना है चार teaspoon olive, aloe vera gel. Aloe vera gel लेना है। Aloe vera जेल आप, अ, कंपनी का भी ले सकते हैं, विदाउट केमिकल या लो-, अ, वेरी लेस केमिकल के साथ ले सकते हैं, या आपको यूट्यूब पे Aloe vera से Aloe vera जेल यानी कुमारी, घृत कुमारी जिसे कहा जाता है, उससे Aloe vera जेल किस तरह से निकाला जाए वो आप देख सकते हैं।
एक टीस्पून उसके अंदर glycerin मिलाना है, एक टीस्पून जैतून का तेल मिलाना है और दो कैप्सूल जो है विटामिन ई की, जिसे प्रॉपुलरली अगर कहा जाए तो उसको इवियन 400 टैबलेट कहा जाता है, तो वो दो कैप्सूल फोड़ के उसके अंदर मिक्स करना है। मिक्स करने के लिए आप इस तरह से मिक्स करें कि उसके अंदर वाटर बबल्स या एयर बबल्स ना रहे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद में जो आपका एलोवेरा जेल जो पहले ऐसा दिखता था अब ऐसा दिखता है। अब सेकेंडली उसको अप्लाई किस तरह किया जाए। बेसिकली क्या करते हैं कि मॉइस्चराइज़र नॉर्मली लोग रात को या सवेरे लगाते हैं और निकल जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको फर्स्ट स्टेप में जो है उसको प्रॉपरली फेस को वॉश करना है वार्म वाटर के साथ में। उसके बाद में सर्कुलर मोशन में गोल गोल घुमाते हुए अच्छी तरह से स्किन को गोल गोल हर तरह से राउंड सर्कल में नीचे से ऊपर तक आपको घुमाना है। और उसके बाद में थोड़ा सा कॉटन के कपड़े से ऐसा पोंछना है उसे, उसको ऐसा थोड़ा सा वार्म करना है, उसके चेहरे को थोड़ा सा वार्म करना है ताकि उसका अंदर का जो मॉइस्चराइज़र है वो वार्म के वजह से, गर्माहट के वजह से वो थोड़ा सा स्किन के अंदर जा सके। उसके बाद में जब आपका काम हो जाता है, आप मॉर्निंग में या इवनिंग में उसको पहले लगा के फिर ही सोना चाहिए। लोग क्या करते हैं, मॉइस्चराइज़र लगाते हैं और फिर सो जाते हैं। तो मॉइस्चराइज़र बॉडी के ऊपर लगाने के बाद में नॉर्मली आपने सोना अवॉइड करना है। मैक्सिमम आप 12 घंटे के लिए, समझो मॉर्निंग में लगाए तो इवनिंग तक धोना है, रात को लगाकर अगर सोते हैं तो सवेरे अच्छे से वार्म वाटर से उसको वॉश करना है, एक्सफोलिएट करना है, जिसके वजह से आपके चमड़ी के अंदर जो के कार्बन पार्टिकल्स है या दिन भर की जो डस्ट है वो निकल जाए। और ऐसे टॉपिक्स के लिए हमारे लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.